हेलो स्टुदेंट्स, वेलकम तो माई चैनल, आम यूर मैक्स टीचर, तोड़े हम क्लास स्टेंट्स, सीबिसी एंसियाटी बुक, चैप्टर, क्वार्टिक इक्विशिन, एक्सराइस 4.1, क्वेस्ट वन का फिफ्थ और शिक्थ पार्ट को सॉल्ब करेंगे, प्रिविएस व वीडियो वाच कर सकते हैं, ठीक है हम, so question is, check whether the following are quadratic equations, हमें ये जो equations आपको given है, इनको solve करना है, और check करना है, ये quadratic equation है या नहीं है, ठीक है, और इसको check करने के लिए मैंने आपको इसका introduction part बताया है, उसे भी आप जरूर देख लें, ठीक है, so पहले हम question को note कर लेते हैं, question is, 2x minus 1, x minus 3 equals to x plus 5 and x minus 1, ये आपको question है, हमें इसे बताना है, ये quadratic equation है या नहीं है, so इसके लिए हम ax square plus bx plus c equals to 0, ये quadratic equation की general form है, इससे हम क्या करेंगे, compare करेंगे, और a आपका क्या नहीं होना चीए, 0 के equal नहीं होना चीए, अगर ये 0 के equal हो जाएगा, तो वो आपकी quadratic equation नहीं होगी, तो यहाँ पर भी देखिए अभी previous जो मैंने fourth and fifth part, sorry, third and fourth part बताया है, उसमें same ऐसे ही multiplication था, ठीक है, तो यहाँ पर हम multiply करेंगे, देखिए multiply करने के लिए इस first term को हम complete bracket से multiply करेंगे, और इस second term को complete bracket से multiply करेंगे, तो चलिए यहाँ पर हम multiply करा ल हमारा, x minus 3 को, then minus 1 है, minus 1 multiply करेंगा, x minus 3 को, एक को स्ट में देखिए x multiply करेंगा, this complete को, तो x in bracket, x minus 1 plus 5 हमारा multiply करेंगा, x minus 1 को, ठीक है, 2x अभी हम bracket को open कर लेंगे, 2x और x multiply करेंगे, तो 2x से square हो जाएगा, 2 3 जा 6, minus 1 है, plus minus minus, 2 3 जा 6, और x, यानि की x ही रहेगा, minus 1 यहाँ पर complete, हम अंदर multiply करेंगे, तो plus minus, minus 1 x को multiply करेंगा, तो only x, minus और minus, plus हो जाएगा, 1 3 को multiply करेंगा, तो सिर्फ 3 ही रहेगा, x अभी देखेंगे, अंदर multiply करेंगे, तो x और x, x square, plus minus minus, x जाएगा, plus, 5, plus minus, sorry, plus plus, plus, plus ही रहेगा, 5 x हो जाएगा, यहाँ पर देखें, ठीक है, plus minus, minus, 5 जाएगा, 5, ओके, हम क्या करते हैं, calculate कर लेते हैं, 2 x square है, यहाँ पर, देखें, 6 x और minus x यह एड़ हो जाएगे, and 4 x, और minus में है, 5, बट हमें इसे, x square, plus, b, x, plus, c से compare करना है, तो इसके लिए हमें, एक side पर क्या चाहिए, 0 चाहिए, तो 0 बनने के लिए हम, किसी भी x side की चाहिए, इस side के, आप इस side पर transform कर सकते हैं, या, right, right side के left hand side पर transform कर लिए हमें, यह आप पर depend करता है, आप कैसे करना चाहिए हमें, तो मैं, यह right hand side के जितने भी terms है, इनको left hand side पर transform कर देता हूँ, तो यहाँ पर दिखें, 2 x square था, minus में 7 x है, and plus में 3 है, इस x square को यहाँ पर लाएंगे, positive था, तो another side पर sign change हो जाते हैं, plus 4 x है, तो यहाँ पर आएगा, minus 4 x, minus 5 है, तो another side पर positive 5, equals to 0 आजाएगा, ठीक है, आगे देख लेते हैं, यहाँ पर देखें, 2 x square से 1 x square क्या हो जाएगा, आपका subtract हो जाएगा, तो यह x square, minus 7 x और minus 4 x, दोनों क्या हो जाएगे, add हो जाएगे, तो यह हो जाएगा, minus 7 और 4, 11 x, plus 3 and plus 5, add हो जाएगे, plus 8, equals to 0, ठीक है, नाव हम क्या करेंगे, compare करेंगे, now, comparing, comparing with, ax square plus bx plus c equals to 0, compare करेंगे, यहाँ पर दिखेंगे, क्या है, a equals to 1, b equals to minus 11, c equals to 8 है, यानि कि a आपका 0 के equal नहीं है, और अगर a 0 के equal नहीं है, तो जो given equation है, वो आपकी क्या है, quadratic equation है, hence, given equation is a quadratic equation, यहाँ की क्या है, quadratic equation है, ठीक है, quadratic equation है, now हम क्या करेंगे, second part को solve करेंगे, sorry, मतलब six part को, six part यहाँ पर hold down कर लिएचे, x square plus 3x plus 1 equals to में है, आपका x minus 2 of whole of square, x minus 2 whole of square, ठीक है, चाहिए, इस part को भी हम क्या करते हैं, अभी solve कर लेते हैं, तो quadratic equation हमें बताना है, तो हमें इसे भी ax square plus bx plus c equals to 0 से, क्या करना होगा, compare करना होगा, और a 0 के 1 को अगर नहीं आता है, तो यहाँ आपका quadratic equation होगी, ठीक है, चलिए, इसे solve कर लेता है, यहाँ पर देखिए, sorry, x square plus 3x plus 1, यह side तो आपकी calculate है, but यहाँ पर देखिए, x minus 2, whole of square है, तो हम यहाँ पर identity use करेंगे, कौन सी identity use करेंगे, a minus b whole of square है, क्या होती है, यह होती है, a square plus b square minus 2ab, b, तो यहाँ पर देखिए, a और a equals to कितना है, आपके पास x है, and b equals to कितना है, minus 2 है, ठीक है, तो हम इसी identity को use करेंगे, and equation को solve करेंगे, तो यह side तो आपका वैसे ही चलता रहेगा, x square plus 3x plus 1 equals to, यहाँ पर देखिए, a square, it means x square, plus b square, plus 2 of square, minus 2 a and b, a आपका है, x and b है, 2, ठीक है, ठीक है, now देखिए, x square plus 3x plus 1 equals to x square, 2 to the 4, minus 2 to the 4, x, अभी हमें compare करना है, तो compare करने के लिए, एक side पर हमें का चाहिए, 0 चाहिए, तो हम सभी को another side पर क्या करते हैं, transform कर देते हैं, ठीक है, तो यह हो जाएगा, x square plus 3x plus 1, positive था x square, इस side पर आएगा, तो negative x square positive 4 था, इस side पर आकर के, negative 4, positive 4x था, इस side पर आकर, positive 4x हो जाएगा, एक question में आपका 0, अभी देखिए, x square and x square cancel out, cancel हो जाएगे, 3x और यह 4x, बोथ आपके positive हैं, तो यह add हो जाएगे, 7x, अभी देखिए, 1 positive है and minus 4 है, minus 4 है, it means, आपका subtract हो जाएगा, तो 3 बचेगा, और sign हम negative लेंगे, तिकि यह बड़ा है, ठीक है, now हम क्या करेंगे, compare करेंगे, now, comparing with, ax square plus bx plus c equals to 0, ठीक है, इसे इन compare करेंगे, तो देखिए, यहाँ पे, a equals to 0 है, b equals to 7 and c equals to minus 3 है, organic condition, आपको क्या बताई है, quadratic equation में, अगर a आपका 0 के equal हो जाता है, तो वो quadratic equation नहीं होती है, here, 7x minus 3 equals to 0 is a linear equation, यह आपकी कौन से equation है, linear equations है, ठीक है, hence, the given equation is not a quadratic equation, ठीक है, यह आपकी quadratic equation नहीं है, I hope आपको chapter quadratic equation exercise 4.1, question 1 का 5 and 6 part बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, if आपको कोई भी doubt है, then आप comment box में comment करके, मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको questions समझ में आता है, then आप video को please like करें, और मेरे चैनल को subscribe ज़रूर कर लें, and bell icon को दवाना बिल्कुल भीना बोलें, ताकि आपको आने वाली notifications के सबसे पहले मिल सकते हैं, Thank you.